HEG के शेयर प्राइस के बारे में एक चीज खास है कि पिछले दो तीन सालों में उसके जो भी शेयर प्राइस में उतार चढ़ाव आया है, उसके पीछे हमको साफ-साफ नजर आता है चाइना का इन्फ्लुएंस। बहुत वॉलेटाइल रहा है HEG का शेयर Price Movement. 20 महीनों के अंदर फरवरी 2017 से अक्टूबर 2018 तक करीब 9 गुना ऊपर गया था प्राइस। उसके बाद वैसे ही गिरावट में अगले 16 महीनों में ये गिरकर पहुंच गया 555 और मार्च 2020 कोविड के बाद ये स्टील प्राइसेस के साथ ऊपर चलता हुआ नजर आता है। आजकल है 1296 के आसपास। कंपनी के शेयर प्राइस को लेकर मार्केट बहुत उत्सुक है। अपने प्रोडक्शन कैपेसिटी को लेकर चाइना दुनिया में बहुत ताकतवर रहा है। दुनिया के स्टील में वो प्रोड्यूस करता है करीब 50%। उसका प्रोडक्शन सिस्टम है ब्लास्ट फर्नेस रूट, जो एनवायरनमेंट फ्रेंडली नहीं है। दुनिया के दबाव में आके उसने 2017 में ब्लास्ट फर्नेस रूट से EAF electric arc furnace system के लिए शिफ्ट करना चालू किया। ये शिफ्ट तो रहा छोटा, लेकिन दुनिया के स्टील सेक्टर पर इसका इतना असर हुआ कि एक ग्लोबल इंबैलेंस जैसा देखने को मिला, जिसका असर बहुत कंपनियों के शेयर प्राइसेस पर हुआ। इलेक्ट्रिक आर्क फर्नेस में स्टील प्रोड्यूस करते वक्त इस्तेमाल होता है Graphite इलेक्ट्रोड। 2017 तक चाइना की ब्लास्ट फर्नेस टेक्नोलॉजी की वजह से Graphite इलेक्ट्रोड का डिमांड कम था। इसकी वजह से दुनिया के बहुत Graphite इलेक्ट्रोड कंपनीज करीब बंद हो गए थे। कारण सिर्फ दो, एक उनका इनपुट कॉस्ट बढ़ रहा था, दूसरा EAF में प्रोड्यूस होता हुआ स्टील का डिमांड भी कम था। इसकी वजह से दुनिया भर में जो Graphite इलेक्ट्रोड मैन्युफैक्चर कर रहे थे उनमें से बच गए थे करीब 10, और उन 10 में से थे भारत के दो कंपनियां और उनमें से एक HEG। 2017 में Graphite इलेक्ट्रोड के प्राइसेस में इंप्रूवमेंट की वजह से HEG को बहुत मुनाफा मिला। इबिटा परसेंटेज 11 से ऊपर जाकर बन गया 73% और यह सिलसिला चालू रहा दिसंबर 2018 तक, जब तक प्राइस ऊपर गया था इबिटा पहुंच गया था करीब 75%। उसके बाद थोड़ा बदलाव आया, प्राइस गिर गया, कोविड का भी इंपैक्ट आया, तो कंपनी लॉस में चली गई, कैश लॉस का शिकार हो गई। 2020-21 में थोड़ा रिकवरी दिखाई, लेकिन कैश लॉस कंटिन्यू रहा। पिछले तीन क्वार्टर्स में कंपनी ने रियल प्रॉफिटेबिलिटी इंप्रूवमेंट देखा। आजकल उसका इबिटा है करीब 26%। ये सभी हुआ चाइना के shift of capacity from blast furnace route to electric arc furnace.
जब चाइना में शिफ्टिंग चालू हुआ तो ईएएफ मैन्युफैक्चरिंग करने वाले वेस्टर्न कंपनीज ने ओवर बाइंग चालू किया Graphite Electrodes को, और इस बीच प्राइसेस इतने ऊपर लेके गए कि प्राइस करीब 10 गुना ऊपर गया Graphite Electrodes का। दो सालों में 1718 और 1819 में चाइना ने अपना शिफ्टिंग जारी रखा और उसका स्टील प्रोडक्शन भी बढ़ गया। उसने मार्केट में पहुँचा दिया अपना स्टील प्रोडक्शन और साथ में उसके Graphite Electrodes को भी। उन दोनों की वजह से स्टील के प्राइस में भी गिरावट, Graphite Electrodes के प्राइस में भी गिरावट, सभी का असर हुआ HEG पर। Company FY18 और FY19 को भूल नहीं पाएगी। मैक्सिमम Realization 2 लाख से 9 लाख तक, मैक्सिमम ईबिटडा पर टन 16,000 से साढ़े छह लाख और प्रोडक्शन जो था 45,000 टन्स पहुँच गया था 72,000 टन्स। लेकिन 2021 तक हाल 2016 जैसा ही रहा। कैसे भूलें? Highest Realization per ton, highest EBITDA per ton, highest capacity utilization FY18, FY19। ऐसा क्या हुआ कि हालात बिगड़ गया? सिंपल, चाइना तैयार हुई अपने क्वांटिटी के साथ, मार्केट में प्राइस ऊपर जा रहा था, इंडिया ने एंटी डंपिंग ड्यूटीज विड्रॉ कर दिया तो चाइनीज माल पहुँच गया, Graphite Electrodes साथ में स्टील भी, इंडियन स्टील मैन्युफैक्चरर्स ने अपना प्रोडक्शन कम कर दिया। इन सभी का असर हो गया Graphite Electrode Manufacturers पर। HEG नुकसान में चली गई कि चाइना ने अपना ताकत दिखा दिया। Company का Cash Flow रहा है क्वाइट इंफॉर्मेटिव, जो बताता है कि FY18-19 में असल में जो जनरेशन हुआ तो इतना बड़ा था वो कि उसका इस्तेमाल करने में Company ने प्लानिंग तो किया, लेकिन बाद में उसको लॉस उठाना पड़ा। बीच में उसने एक्सपांशन भी चालू किया और एक बायबैक भी किया था करीब 754 करोड़ का। ऑपरेशनल Cash Flow जो रहा था करीब 150 करोड़ पर एनम here, दो सालों में वो आ गया करीब 4,200 करोड़, जिसका आधा हिस्सा गया करंट एसेट्स में। उसमें मेजर पार्ट था इन्वेंट्रीज। Company ने इन्वेंट्रीज जैकअप किया फ्यूचर प्रोडक्शन के लिए, लेकिन जब भाव गिर गया तो वही इन्वेंट्री को बेचना पड़ा बहुत कम दाम से और उधर भी उसको लॉस उठाना पड़ा। मैं हूँ Vittal Prabhu आपके साथ लेकर weekly video on STOCK LEARNING SIMPLIFIED। आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा। HEG का शुरुआत हुआ 1972 में as Hindustan Electrographite. Graphite Electrodes जो HEG मैन्युफैक्चर करती है उसका इस्तेमाल किया जाता है ईएएफ में स्टील मैन्युफैक्चरिंग करते वक्त जब स्टील स्क्रैप को मेल्ट किया जाता है। HEG दुनिया के Graphite Electrode Manufacturers में बड़ों में जानी जाती है as integrated Graphite Electrode plant. इनका लोकेशन है in the state of Madhya Pradesh. Export market HEG का ताकत रहा है।
2018 और 2019 के बाद तो उसका Export पहुँच गया था करीब 75 परसेंट तक, तो आजकल है अराउंड 62 परसेंट। इस बीच राइजिंग डिमांड और राइजिंग प्राइस को देखते हुए FY18 और FY19 के बाद कंपनी ने एक्सपांशन प्रोजेक्ट ले लिया, जहाँ ऐड करना था 20,000 टन्स पर एनम। ये प्रोजेक्ट जो चालू है कंप्लीट होगा 2023 तक, तब कंपनी बनेगी भारत के सबसे बड़ी in terms of installed capacity. Company के Shareholding पैटर्न बहुत पॉजिटिव और स्ट्रांग है। प्रमोटर्स होल्डिंग है 55.1 परसेंट, गिरावट था सितंबर में 4.5 परसेंट का, लेकिन वही पीरियड में एफपीआई ने अपना होल्डिंग 7 परसेंट से बढ़ाकर 13.4 परसेंट बनाया है। उसकी वजह से कंपनी का Shareholding मार्केट में बहुत सपोर्ट रखता है। कंपनी में ऑप्टिमिज्म इसलिए है कि 2022 में जीडीपी ग्रोथ प्रोजेक्ट किया है आईएमएफ ने 3 परसेंट। जब जीडीपी बढ़ती है तो स्टील सेक्टर बढ़ता है और स्टील सेक्टर के साथ बढ़ता है प्रोस्पेक्ट्स ऑफ Graphite Electrodes. साथ में दूसरा पॉजिटिव है जो लिथियम आयन बैटरी सेक्टर, जिसमें इस्तेमाल होता है Graphite Electrodes. लेकिन नेगेटिव्स भी हैं। चाइना में जो ईएएफ शिफ्टिंग हो रहा था वो धीरे से चल रहा है, उसकी वजह से उसके पास बिल्डअप हो रहा है एक्सेस इलेक्ट्रोड्स इन्वेंट्री। जब चाइना अपने एक्सेस इलेक्ट्रोड इन्वेंट्री को ग्लोबल मार्केट में रिलीज करेगा तो इलेक्ट्रोड मैन्युफैक्चरर्स जैसे HEG हैं उनको बहुत नुकसान पहुँच सकता है। Graphite इलेक्ट्रोड शेयर प्राइस का कोरिलेशन रहता है Steel Manufacturing कंपनीज के शेयर प्राइसेस से। वैसे तो Jindal Steel and Power, Jindal Steel, Tata Iron Steel और सेल, इनके प्राइस में पर्टिकुलरली आफ्टर दिसंबर हमें एक पॉजिटिव इंक्लिनेशन देखने को मिलता है। चिंता की बात यह है कि वही टाइम पे अंडर परफॉर्म करता हुआ HEG एक नेगेटिव डाइवर्जेंस में चल रहा है, लेकिन हमें कॉन्फिडेंस मिलता है प्राइस एक्शन डेटा से। For the last three months price घट रहा है, लेकिन उसको वॉल्यूम का सपोर्ट हासिल नहीं है क्योंकि क्वांटिटी भी गिर रही है। जब दोनों गिर रहे हैं, हम आशा कर सकते हैं कि there is probability of bottoming out and change in direction of price for better. ये था प्रेजेंटेशन ऑन HEG, एक स्ट्रांग कंपनी, ग्लोबल ऑपरेशंस, लेकिन रिस्क ऑफ वोलेटिलिटी है प्राइसेस में और मार्केट में। आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया हो। ऐसे ही वीडियोस आप पा सकते हैं at Info Card on STOCK LEARNING SIMPLIFIED। हमें इंतजार है आपके लाइक्स, शेयर्स और कमेंट्स का। अगर आप ये चैनल के लिए नए हैं तो कृपया सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकॉन।
ताकि आपको मिल सके टाइम पे हमारे आने वाले वीडियोस के इंटीमेशन। आपके सपोर्ट, इंटरेस्ट और वैल्यूएबल टाइम के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इस वीडियो का पर्पस सिर्फ इंफॉर्मेशन, एजुकेशन और अवेयरनेस है। इसका किसी सोलिसिटेशन टू बाय, सेल और होल्ड सिक्योरिटी से संबंध नहीं है। आपके जरूरत के मुताबिक कृपया कॉम्पिटेंट प्रोफेशनल एडवाइस जरूर ले लें।